नमस्ते है जी, Dhairyawan Healing Science से मैं हूं Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। दोस्तों, समाधि सुपर कॉन्शियस स्टेज बोलते हैं जिसे, एकाकीपन से शून्य तक पहुंचने की यात्रा या फिर वन थॉट से जीरो थॉट में पहुंचने की यात्रा। <laughs> थोड़ा और डिटेल करते हैं कि आपके होने के भाव से आपके भी नहीं होने के भाव की यात्रा। पकड़ में आई बात? जिन्हें समाधि तक पहुंचना है उसके लिए है आज ये वीडियो। समाधि को हर किसी ने, हर मैसेंजर्स ने, हर गुरु ने अपनी अपनी भाषा में समझाया है, जैसे उन्होंने अनुभव किया। मैंने बहुत सारे गुरुओं को पढ़ा है, सुना है, जाना है और खुद भी समाधि का अनुभव किया है। तो समाधि तक पहुंचने का क्या-क्या तरीका हो सकता है और क्या सबसे शॉर्टकट तरीका होगा, ये आज मैं आपको समझाऊंगा। क्योंकि जो लोग हीलिंग साइंस सीख रहे हैं उन्हें देर सबेर एक अंदर में योग चाहिए होता है। योग, योगा। अब योगा का मतलब वो आजकल जो आप समझते हैं ना, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। वो योगा पोजेस है, वो आसन है। योग आसन को आप योग नहीं समझ सकते। योग आसन योग में जाने का एक मार्ग है। जैसे कि शूज, चप्पल, जूते। आप बिना जूते या चप्पल का भी चल सकते हैं, किसी भी जगह जा सकते हैं, लेकिन जूते या चप्पल वहां तक जाने में सहयोगी होते हैं, वो आपको सरलता से वहां तक पहुंचाते हैं। तो इसलिए हम आसनों का प्रयोग करते हैं या मुद्राओं का प्रयोग करते हैं योग करने के लिए। अब योग का मतलब आप समझिए, योग का मतलब होता है धन प्लस योग, जोड़ना। हिंदी में, संस्कृत में योग का मतलब होता है जोड़ना। तो जोड़ना या जुड़ना, आत्मा का परमात्मा से जोड़ना, शरीर का मन से जोड़ना, हृदय का आत्मा से जोड़ना, इस काया का पंच महाभूतों से जोड़ना। पंच महाभूत तो समझते हैं ना, सूर्य, पृथ्वी, आकाश, जल और वायु। इन्हीं से तो हमारा शरीर बना है।
तो अगर आप समाधि तक पहुंचना चाहते हैं तो आपको इन पंच महाभूतों में विभक्त होना होगा। अपने शरीर को इन पांच पंच महाभूतों में सौंपना होगा। अब इसके लिए आपको अपने काया गमन करने की आवश्यकता नहीं है या अपने काया को छोड़ने की आवश्यकता नहीं है। आपको केवल अपनी चेतना को अपनी काया से बाहर निकालने की आवश्यकता है। अब चेतना को काया से बाहर कैसे निकालेंगे? यही तो समाधि है। जब काया का भाव खत्म हो जाता है। अभी अगर आपको मैं यहाँ बैठने के लिए बोलूँ, आप जहाँ पर भी हैं, तो शरीर दुखने लगेगा, पैर दुखने लगेगा, कमर दुखने लगेगा, जड़ता आने लगेगी, है ना। ध्यान में जो लोग बैठते हैं, जब ध्यान करते हैं तो क्या होता है, थोड़ी देर बाद <clears throat> थोड़ी देर बाद पैर को ऐसे करना है, ये करना है, वो करना है, है ना। <laughs> खुजली, गुदगुदी, खांसी, डकार सब आ जाती है। फिर आप धीरे धीरे एकाकी में पहुंचते हैं, एक वन थॉट स्टेज में पहुंचते हैं, मतलब आप ध्यान में पहुंचते हैं। और जब आप ध्यान में पहुंचते हैं तो यहाँ से एंट्री हो जाती है आपकी योग के अंदर। और अब इसी यात्रा में आप आगे बढ़ते हुए समाधि तक पहुंचते हैं, सुपर कॉन्शियस स्टेज तक पहुंचते हैं। तो अब मैं आपको कुछ तरीके समझाऊंगा जिससे आप समाधि तक पहुंचेंगे, समाधि को छू कर आएंगे। याद रखना, समाधि में जब आप पहुंचेंगे तो पहुंचने के बाद समाधि समझ में नहीं आएगी, पता नहीं चलेगा। समाधि से बाहर निकलने के बाद आपको पता चलेगा कि आप समाधि में थे। तो आइए समझते हैं समाधि में कैसे कैसे जाया जा सकता है। योग के माध्यम से आप रेगुलर अगर ध्यान कर रहे हैं तो समाधि एक घटना होगी आपके लिए जो आपके भीतर घट जाएगी। जैसे रोज बैठते बैठते एक दिन ध्यान की घटना घटती है, वैसे ही रोज ध्यान में बैठते हुए एक दिन समाधि की घटना बैठती है, समाधि की घटना हो जाती है। दूसरा तरीका, जब आपके गुरु आपके सर पे हाथ रखते हैं, आपको शक्तिपात करते हैं, आपको इनिशिएशन देते हैं, तब समाधि की घटना घटती है। लेकिन वह घटना कब घटेगी? जब आपके गुरु चाहेंगे। उसके लिए बहुत कुछ चाहिए होता है, वैसा माहौल चाहिए होता है, वैसा मन चाहिए होता है, वैसा शरीर चाहिए होता है। तो जब आपके गुरु आपको इस तरह से कोई शक्तिपात देंगे तो वो बताएंगे कि वो कहाँ और कैसे और किस तरह से आपको समाधि के लिए शक्तिपात दे रहे हैं।
तीसरा तरीका जिसमें आप भक्ति में उतर आते हैं, नाम जप करने लगते हैं। जब आप नाम जप करते हैं, राधे राधे या राम राम राम, या मंत्र जाप करते हैं, ओम नमः शिवाय, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। तो जब आप अपनी माला में नाम जप करते हैं तो नाम जप करते हुए आप समाधि में पहुंचते हैं। गाशो Meditation जो रेकी में होता है, कई समय तक आप गाशो Meditation का अभ्यास करते हैं तो आप गाशो Meditation के ज़रिए भी, गाशो ध्यान के ज़रिए ही भी आप समाधि में पहुंचते हैं। ये ज़ेन टेक्निक है, तो इसे तोड़ा गया जिसे हम शॉर्टकट बोलते हैं। तो शॉर्टकट में से भी आप ये करें, बहुत अच्छा होता है। लेकिन बेटा मैं ये बोलूँगा, कुंजी पढ़ के पास होने से कहीं ज़्यादा अच्छा होता है किताबें को पढ़ के पास हो, ताकि यात्रा में जो अनुभव मिलता है ना, वही असली चीज़ है। क्योंकि मंजिल कुछ क्षणों के लिए आता है, मंजिल आने के बाद आपको सब चीज़ मिल जाती है, बट अनुभव आपको यात्रा में ही मिलती है। तो गाशो Meditation के ज़रिए आप समाधि तक पहुँचे, लेकिन मैं चाहूँगा कि भक्ति, साधना और योग का भी अभ्यास फिर करें और उसके ज़रिए आप पहुँचें, है ना। ये बिल्कुल ऐसा है कि यहाँ से वहाँ तक गाड़ी में बैठ के भले चले जाओ, लेकिन एक बार पैदल यात्रा भी करना, ताकि आपका सामर्थ्य पैदल चलने का भी हो। अब जो सबसे बड़ा शॉर्टकट था जो मैंने आपको सिखाया, सिखाना चाहूँगा, वो ये कि जब भक्ति आप कर रहे हैं या फिर नाम जप कर रहे हैं, योग कर रहे हैं, तो इससे बहुत जल्दी पूरा करना अगर आप चाहते हैं तो करिए उपवास। 3 दिनों का उपवास इसमें करते हैं हम। और आपको मैं बताना चाहूँगा, आज मेरा तीसरे दिन का व्रत है उपवास। उपवास मतलब परमात्मा के साथ वास करना, परमात्मा के चरणों में वास करना। <laughs> ये शाब्दिक और भावनात्मक अर्थ है उपवास का। फास्टिंग इसमें फील नहीं आता। फास्टिंग मतलब भूखा होना, जो सिर्फ हेल्थ रिलेटेड जो बेनिफिट्स हैं उसको पाने के। पर लेकिन जब उपवास हम कहते हैं तो हमारी स्पिरिचुअल हेल्थ की भी बात हो रही होती है, हमारी आध्यात्मिक ऊर्जा की बात हो रही होती है। क्योंकि जब हम उपवास करते हैं तो हम परमात्मा का नाम जपते रहते हैं, हम कहीं ना कहीं भक्ति कर रहे होते हैं, है ना। तो 72 घंटे का उपवास करने की क्षमता भी आपको परमात्मा ही देंगे। आपको क्या करना है, बस सूर्योदय के साथ परमात्मा का नाम लेके उपवास शुरू कर लीजिए। कुछ नहीं खाना अगले 3 दिनों तक। आप पानी पी सकते हैं, नो चाय, नो दूध, नो जूस, नो कुछ भी नहीं। यदि आप कुछ ऐसा चाहते हैं जिससे आपके शरीर की सफाई हो और आपका फास्टिंग स्टेज भी ख़त्म ना हो, मतलब आपका उपवास, आपका सिस्टम चालू भी ना हो, तो आप सफ़ेद पेठे का रस सेवन कर सकते हैं, मतलब कि एसगार्ड जूस पी सकते हैं। सफ़ेद पेठा, कद्दू कई नामों से जाना जाता है। हमारे छत्तीसगढ़ में जहाँ से मैं हूँ वहाँ रखिया बोलते हैं इसे। तो उसमें बहुत प्राण होते हैं, वो इतना प्राणमय है कि अगर उसको पेड़ से काट लिया जाए और उसको निकाल के रखा जाए तो, तो 1.5 से 2 महीने तक वो जिंदा रहता है। इतना ज़्यादा प्राण है उसमें। तो प्राणों की मात्रा को बढ़ाने में ये आपके बहुत काम आएगा। दिन में 2 बार, सुबह और दोपहर को आप सफ़ेद पेठे का जूस ले सकते हैं। शाम को मत लेना क्योंकि वो बहुत ठंडा होता है, पूरे पेट को, पूरे सिस्टम को, पूरे शरीर को ठंडा करने के लिए वो काम आता है। तो दिन के समय ले लेना, दिन में 2 बार, ज़्यादा भी मत लेना। 2 गिलास आप पी लीजिए, पल्प के साथ पी लीजिए। उसका रस कैसे निकालते हैं यूट्यूब में ढेरों वीडियो रखे हुए हैं, आप देख लीजिएगा। और 3 दिन का पूरा उपवास करना, सुनने में बहुत बड़ा लग रहा है, बहुत आसान है। पहले दिन के बाद तो शरीर को पता ही नहीं चलता कि उसे भूख लग रहा है, क्योंकि शरीर जान चुका है कि उसे ऑटोफैगी मोड में रहना है, मतलब अपने ही कोशिकाओं को, डेड सेल्स को खाना है, अपने ही, अ, फैट सेल्स को खाना है, है ना। तो फास्टिंग के हज़ारों बेनिफिट हैं, वो तो आप और सर्च करते रहेंगे, आपको मिलता रहेगा। समाधि के लिए सबसे ज़बरदस्त शॉर्टकट है जब आप नाम जप कर रहे हैं, आप योग कर रहे हैं, आप ध्यान कर रहे हैं, क्योंकि जब शरीर खाली होता है ना बेटा, शरीर को पचाने के लिए मेहनत नहीं करनी होती है, तो उसमें इतनी ज़्यादा प्राण होती है, इतना ज़्यादा प्राण ऊर्जा होता है कि वो प्राण ऊर्जा ही आपको ऊपर की तरफ लेके जाता है और आप समाधि में पहुंच जाते हैं। समाधि का मतलब ही है कि सारी ऊर्जा, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर, हृदय, विशुद्ध आज्ञा की सारी ऊर्जा को सहस्त्रार चक्र में खींच लेना, और उस समय आप परमात्मा के होने का अनुभव करते हैं, परमात्मा के साथ का अनुभव करते हैं। उस समय कुछ अनुभव नहीं होता समाधि के भीतर, जब आप बाहर निकल आते हैं तो आपको अनुभव होता है। ठीक है, चलो बोनस एक और बताता हूँ समाधि में पहुंचने के लिए, पिरामिड के भीतर ध्यान करना।
जो कहाँ जैसे भी हमारे इंडिया में ऐसे कई जगह हैं जहाँ पिरामिड बनाए गए हैं ध्यान के लिए। जैसे बेंगलोर में एक पिरामिड वैली है, वहाँ अगर आप ध्यान करने जाएंगे तो वहाँ समाधि लग सकती है, लगती है बहुत लोगों को। कोयम्बटूर आदि योगी संस्थान में जहाँ पूज्य सदगुरु का बनाया हुआ, स्थापित किया हुआ जो महादेव की का एक मंदिर है, वहाँ का भी शेप कुछ ऐसा है जहाँ ध्यान समाधि में लोग उतर आते हैं। वहाँ पहुँचने का तरीका ही कुछ ऐसा है कि शरीर थकता भी है, ब्लड प्रेशर अपने आप एक पर्टिकुलर मोमेंट में फ्लो करता है और समाधि तक पहुँचा जाता है। बहुत लोगों का अनुभव है कि वहाँ उन्हें समाधि लगी है। तो ऐसे कई जगह है पिरामिड के भीतर आप समाधि का अनुभव करते हैं। तो ये सब चीज़ें तो शॉर्टकट है, असली जो पहले तीन मैंने बताया था वही है, क्योंकि आपको बार बार समाधि में उतरना है। पहले तीन थे जो लॉन्ग कट है, लेकिन एक्चुअल है क्योंकि वो आपके भीतर घट रहा है। और ये जो तीन मैंने बताया है वो शॉर्टकट है जिसमें आपको एक बार किसी बाह्य शक्ति के द्वारा अनुभव होती है, है ना। तो आपको पहले तीन का प्रयोग करते करते इनके साथ मिल करके बाकी तीन का प्रयोग करके आप समाधि में उतरें। इस जीवन में समाधि तक ज़रूर पहुँचें, क्योंकि असीम शांति आपको मिलती है। आप समाधि को छूने के बाद ही कोई और बन जाते हैं, आप जो थे वो नहीं रह जाते। आपकी आत्मा, आपकी काया, आपका मन, हर चीज़ बियॉन्ड द वर्ल्ड हो जाता है। इस संसारिक परेशानियों से आप मुक्त हो जाते हैं। आप बहुत आगे तक का देख पाते हैं। जो भी सामने अड़चन, परेशानियां जो दिख रही है तो आम लोगों को, आप उसके आगे के सुखद अंत को देख पाते हैं और अब आप शांत हो जाते हैं। आप हमेशा ही सुख और आनंद का अनुभव करने लगते हैं, हमेशा ही खुश रहने लगते हैं, हमेशा ही आपको सहजता का अनुभव होता है। आप भूल जाते हैं कि ये जीवन में परेशानियां हैं। सहज, सुगम और सरल जीवन जीना आपको अच्छा लगने लगता है। आपको किसी के कहने या बोलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपके लोगों के लोग आपसे सलाह लेने लगते हैं क्योंकि उनको आपके साथ सुख मिल रहा है। उन्हें ये लगता है कि आप उन्हें कुछ अच्छा बता देंगे। तो समाधि का अनुभव आपको कहीं लेकर नहीं जाएगा। आप वहां पहुंचते ही अपनी यात्रा संपन्न कर चुके होंगे। अब उसके बाद जो भी आप करेंगे विजडम के साथ करेंगे, होश पूर्ण होकर करेंगे, सहजता से करेंगे, और फिर देखिएगा क्या होता है। तो जिन्होंने भी समाधि का अनुभव किया है या करना चाहते हैं या आगे बढ़ना चाहते हैं, मुझे अपना अनुभव ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो के कमेंट्स को मैं ज़रूर पढ़ूंगा। ठीक है जी। तो आज्ञा दीजिए, इस अध्याय में इतना ही। समाधि पर और चर्चा करते रहेंगे। ठीक है जी, नमस्ते।